ठीक है, वो देखें, कहते हैं जी आपका high court the honourable Chief Justice and judges are pleased to make following posting and transfer among. मतलब ये पोस्टिंग कौन कर रहा है? High Court कर रही है। कौन कर रहा है? High Court कर रही है। किस सेक्शन के तहत? ये चौदह दो के तहत, चौदह दो के तहत पोस्टिंग कौन करती है? High Court करती है। और उसके बाद आपका आ जाता है सत्रह, सत्रह में हमने पढ़ा है appeal District Judge और Additional District Judge के ऑर्डर के खिलाफ appeal कहाँ पे करती है? ठीक है, order decree of District Judge वो कहाँ पे होगी? High Court में फाइल की जाएगी। कहाँ पे? High Court में फाइल की जाएगी। आगे वो कहता है आपका अठारह, मोस्ट इम्पोर्टेंट, ठीक है, सत्रह दो ये कहता है कि जी अगर आपका District Judge के फैसले के खिलाफ appeal नहीं बनती तो अगर वो फैसला आ जाता है Additional District Judge का तो वो उस पर भी appeal नहीं होगी। मतलब जहाँ पे appeal नहीं है तो वहाँ पे appeal नहीं होगी, वो डिस्ट्रिक्ट का है या Civil Judge का है। आगे आ, आगे कहता है आपका अठारह, कहता है save as otherwise provided an appeal from the decree or order of Civil Judge shall lie to High Court. वो High Court को लाई करेगी if original suit or decree which is not exceed the fifty million. कितनी? फिफ्टी मिलियन मतलब पचास करोड़, ठीक है, फिफ्टी मिलियन। अगर आपका दावे की वैल्यू है पचास मिलियन, ठीक है, कितनी? पचास मिलियन, आपका पाँच करोड़, ठीक है, पाँच करोड़ तक आपकी appeal कहाँ पे होगी? District Judge के पास, ठीक है। पाँच करोड़ तक के जो वैल्यू है, सब्जेक्ट मैटर है, सपोज के आपने मिस समन ने आपका दो, दो, दो सौ एकड़ खरीदे हैं मिस फैज़ा खान साहबा से, वो बनते हैं दो करोड़ के, और वो दावा मिस समन का खारिज हो गया है, तो मिस समन appeal फाइल करेंगी तो वो appeal जाएगी District Judge के पास, ठीक है। अगर वो होते छः करोड़ के वो दो एकड़ और दावा इनका खारिज हो जाता तो फिर appeal कहाँ पे जानी थी? फिर जानी थी डिस्ट्रिक्ट High Court में, ठीक है। मतलब पाँच करोड़ तक के जो मालियत की दावे होंगे उसकी appeal होगी High Court, ओ पाँच करोड़ तक, पाँच करोड़ तक या पाँच करोड़ से ज़्यादा उसकी appeal होगी आपकी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट पे, और पाँच करोड़ से जहाँ पे एक्सीड करेगा, ठीक है, एक्सीड पाँच करोड़, वो आपका होगा High Court में, वो आपका होगा High Court में। इन अदर केस वो कहता है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट। सिंपली वो कहता है कि जी up to, up to five crore.
Up to five crore appeal appeal lie to district court and more than more than five crore ये फिर लाई करेगी टू High Court. ये आप लिख लें। ठीक हो गया। पाँच करोड़ तक appeal District Court में और पाँच करोड़ से ज़्यादा High Court में। आगे दो में कहता है कि जी आपका where the fund
sir ये fifty million है।
fifty million है मैडम, फिफ्टी मिलियन,
सर यहाँ पे बुक पे फिफ्टी थाउजेंड लिखा हुआ है।
फिफ्टी ये पुरानी है, मैंने मेरी बुक में भी फिफ्टी थाउजेंड लिखा हुआ है, वो बहुत पुरानी है, ये लेटेस्ट है, इस, ये एक्ट इस वक्त तक अमेंडेड है। ठीक है, ये एक्ट इस वक्त तक अमेंडेड है मैडम। ये ना एक साइट है पंजाब लॉज, यहाँ से आप इंस्टॉल किया करें, यहाँ पे आपको अमेंडेड मिलती हैं ये सारी चीज़ें। ये देखें, ये भी मैंने इस तरह से किया है, ये आपका है ये पंजाब लॉज, ठीक है, ये यहाँ से आपको पंजाब की अमेंडेड मिलती हैं आपको बुक्स। ठीक है, ये मैंने आपको पीडीएफ में भी शेयर कर देता हूँ। ठीक है, चलें आगे कहता है आपका दो, कहता है where the function of receiving appeal lie to district lie to District Judge under last preceding section, last preceding sub section, मतलब आपका ये बात कर रहा है अठारह एक की, अठारह एक, ठीक है, अठारह एक, एक has been assigned to District Judge, the appeal may be preferred to Additional District Judge. ठीक है, the appeal may prefer to Additional District Judge. ठीक है, कहता है कि आपका जहाँ पे appeal आ, वो आ, मतलब जो है receiving appeal lie to District Judge under the last proceeding has been assigned to Additional District Judge. अब appeal file करनी थी District Judge को जो कि असाइन की गई है Additional District Judge को, the appeal may prefer to may be prefer to Additional District Judge. ठीक है, सपोज के आपका आ, जैसे आप देखते हैं कि कहता है कि जी एक जो appeal बनती है District Judge के पास, ठीक है, वो आप असाइन कर देते हैं, उसको असाइन कर देते हैं डिस्ट्रिक्ट Additional District Judge को, तो आप appeal file करेंगे, आप appeal file करेंगे किसको, आप Additional District Judge को। ये भी वो डेलीगेटेड पावर है, सेक्शन आपका ये सेक्शन है आपका।
सोलह। सेक्शन सोलह के तहत आप देखते हैं कि जी सपोज के हमारा डिस्ट्रिक्ट रहीम यार खान है, उसकी तहसील लियाकतपुर है। लियाकतपुर में District Judge नहीं है, वहाँ पे appeal फाइल होती है, मतलब फैमिली केस है, दावा दायर होता है, तो उसकी appeal हम कहाँ पे करते हैं? Additional District Judge के पास करते हैं, क्योंकि Additional District Judge को District Judge रहीम यार खान ने सेक्शन सोलह के तहत पावर असाइन की हुई है कि जी आप सुन सकते हैं, सेक्शन सोलह के तहत पावर असाइन की हुई है। तो आगे कहता है तो appeal may be prefer to Additional District, तो वो ही appeal हम Additional District Judge को करेंगे, वही appeal हम Additional District Judge को करेंगे। ठीक हो गया। सत्रह अठारह दो ये कहता है कि जी एक appeal जो है बनती District Judge के पास थी और District Judge ने पावर साइन की हुई है Additional District Judge को, तो आप वो appeal Additional District Judge को करेंगे। आगे कहता है High Court may by notification, may by notification direct that appeal lying to District Judge from, uh, all or any of the decree or order passed in original, uh, civil suit, original civil suit by any civil judge, by any civil judge shall be referred to other civil judge as may mention in the notification and, and notification and appeal and appeal shall thereupon proceed preferred accordingly. The court of such civil judge shall be deemed to be district judge for the purpose of all appeal so preferred. ठीक है, सिंपली कहता है कि जी आ High Court जो है बाय notification वो कह देता है कि जी जो appeal लाई करती हैं District Judge के पास, ठीक है, ऐसी appeal जो लाई करती हैं District Judge के पास, ठीक है, तो from the order of civil judge, civil judge के ऑर्डर के खिलाफ जो appeal फाइल बनती हैं District Judge के पास, ठीक है, वो shall be prefer to civil judge mention notification. Notification में कह देते हैं कि जी फलां Civil Judge को फाइल कर दें, तो आपकी वो appeal फाइल की जाएंगी Civil Judge के पास, और Civil Judge के पास ये समझा जाएगा जैसे District Judge की पावर है। सपोज कि नईमा समद साहबा ये Civil Judge है, ठीक हो गया, और High Court अपने notification में कह देती है कि जी फैमिली केस के जितनी भी, अ, फैमिली केस के जितनी भी केस हैं उनकी appeal नईमा समद साहबा के पास जाएंगी, तो वो फाइल आपने कहाँ पे फाइल करनी है, वो नईमा समद साहबा के पास फाइल करेंगी, और नईमा समद साहबा उस केस को ऐसे प्रोसीड करेंगी जैसे वो District Judge है, जैसे वो District Judge है। ठीक हो गया। आ गया जी आपका, अ, बीस।
उन्नीस उन्नीस से ये आग, आगे ट्रांसफ़र हो जाते हैं, ये आगे इजी है, कोई मुश्किल नहीं है। Continuance ऑफ पावर, ठीक है। ये उन्नीस कहता है कि जी एक जज, सपोज नईमा समद साहब Civil Judge हैं अटक में, अटक से वो आ, उनको भेज देता है लाहौर, तो लाहौर में आके उसके पास सेम पावर्स होंगी जो अटक में होंगी, ठीक है, उनके पास सेम पावर्स होंगी जो वो एक्सरसाइज कर रही थी अटक में, ठीक है, जो अटक में कर रही थी जहाँ से वो ट्रांसफर हुई है, ठीक है, जहाँ पे से वो ट्रांसफर हुई है उसके पास सेम पावर्स होंगी जब तक High Court कोई सेपरेट आर्डर ना कर दे। सपोज के High Court ये आती हैं लाहौर से इधर अटक में, लाहौर से आती हैं आपके आ, मतलब वहाँ पे हैं अटक में फर्स्ट फर्स्ट क्लास, ठीक है, उसके बाद वो High Court सेकंड क्लास है, High Court कहती है कि जी इनकी प्रमोशन है और ये फर्स्ट क्लास एज ए फर्स्ट क्लास जज का ज्वाइन करेंगी High Court में, तो ये आके High Court की पावर्स होंगी। अगर High Court डायरेक्ट कुछ भी नहीं करता, जस्ट प्रमोशन ट्रांसफर करता है, तो उसके पास सेम पावर्स होंगी। जैसे मैं आपको ये आर्डर दिखाता हूँ, देखें कि अब उन्होंने ट्रांसफर किया है कौन, ये आपका मोहम्मद वकास अहमद, ठीक है, इनको प्रेजेंट पोस्टिंग लाहौर थी तो इनको ट्रांसफर कर दिया है डीजी खान। तो यहाँ पे वकास वकास साहब फर्स्ट जज फर्स्ट क्लास हैं, तो डीजी खान में भी जाके फर्स्ट क्लास का मतलब करेंगे, ठीक है, वहाँ पे भी वही सेम पावर्स इस्तेमाल करेंगे, कोई उनकी पावर्स चेंज नहीं होंगी जब तक कोर्ट स्पेसिफिकली कुछ कह ना दे, ठीक है। जैसे कहता है where whenever whenever the person holding an office in the service of state has been invested with the powers of this ordinance throughout any local area, transferred or posted, transfer किया जाता है या posted at any subsequent time to an equal or higher office of the same nature would within loc-, uh, our local area, he shall unless otherwise court direct, direct has otherwise direct exercise the same powers in the local area, वो same powers इस्तेमाल करेगी unless court otherwise direct। मतलब नईमा साहबा साहबा लाहौर से, अटक से लाहौर आती हैं, उधर भी सेकंड क्लास थी, तो यहाँ पे भी आके सेकंड क्लास ही काम करेंगी। आगे है जी आपका बीस प्रोविजन रिगार्डिंग पिटीशन ऑर्डर, ये ख़त्म हो गया है, ये इसको एंड कर, कर दिया है। आगे है जी आपका टेम्परेरी वैकेंसी, ठीक है, क्या जी टेम्परेरी वैकेंसी।
ठीक है, कहता है in the event of death of District Judge of being prevented from, या उसकी डेथ हो जाती है, in the event of death, in the event of death of District Judge are prevented from performing or by illness or duties by, by illness, by illness or other cause, या कोई अदर कॉज है, ठीक है, या कोई अदर कॉज है, ठीक है, तो ठीक है, आप डेथ है या इलनेस है या किसी अदर कॉज से, the Additional District Judge if in the, in the, if in the absence of, uh, Additional District Judge the senior most Civil Judge, ठीक है, दी और अदर कॉज, ठीक है, District Judge या इन एब्सेंस ऑफ District Judge, ठीक है, the senior most Civil Judge, the senior most Civil Judge at the headquarter shall assume the charge, ठीक है, shall assume the charge of district without interpretation in ordinary jurisdiction while so in charge shall perform the duties of District Judge with respect to filing suits and appeal, receiving pleading, execution with respect to suits, appeal, uh, uh, filing of suits, appeal, filing, and shall be uh, designated as District Judge in the case in charge, uh, continue the charge until District Judge reassume uh, the powers thereto. ठीक है, देखें आप कहता है कि जी आपका जो District Judge है, ठीक है, death of District Judge, District Judge की डेथ हो जाती है, या फिर वो District Judge साहब बीमार हैं, या किसी दूसरी वजह से District Judge साहब नहीं परफॉर्म कर सकते, ठीक है, तो वहाँ पे उनका जो है Additional District Judge, अगर वो भी नहीं है तो फिर मोस्ट सीनियर Civil Judge जो है वो, अ, चार्ज संभाल लेगा और वही सारा कुछ संभालेगा, सारा कुछ वही करेगा, ठीक है, वो सारा कुछ संभालेगा। और स-, अ, जब उतनी देर तक संभालेंगे जब तक वो आपका District Judge वापस नहीं आ जाता या फिर आपका नई अपॉइंटमेंट नहीं होती, वो संभालेंगे। आगे जी आपका यही सेम चीज़ आपका डेलीगेटेड पावर 22, ये आपका, अ, अ, जो 22 है वो आपका आ जाता है, लीव पे चला जाता है। अगर सेशन जज लीव पे चला जाता है तो वो किसी को बता के जाएगा कि जी मेरी जगह पे ये बंदा पावर, अ, परफॉर्म करेगा। Any District Judge leaving the quarter.
Any District Judge leaving the headquarter and proceed, proceeding duty to any place within the jurisdiction, within the jurisdiction, ठीक है, or in event of in absence of the, uh, uh, in, uh, in the event of his absence from the district, leave and leave, uh, uh, may del-, may delegate, uh, may delegate additional district judge in absence of district judge the most senior civil judge uh, to perform the powers enumerated in section 21, जो 21 में बताया गया है कि जी आपका अगर लीव पे चला जाता है तो वो सीनियर एडिशनल सेशन जज या वो नहीं है तो उसकी जगह पे कोई दूसरे को अपॉइंट करके जाएगा कि जी आपने, अ, सर्विसेज अपॉइंट करनी है। आगे temporary vacancy of, temporary vacancy of, Civil Judge कहते हैं any event of death, suspension और temporary absence of civil जज, district जज, uh, the, uh, district judge may empower other civil judge of the district to perform such duties as the vacated civil courts. ठीक है, वो किसी दूसरे जज को पावर दे सकता है कि जी आप ये पावर्स परफॉर्म करें, either the place as the his own court, but such, uh, case register the case to two courts, register shall be kept separately. देखें आप एक जज ड्यूटी पे जाता है तो फिर, आ, केस ड्यूटी जज को असाइन कर देते हैं। आप डेली देखते हैं कि डेली, अ, रोस्टर आता है कि ये आज फलां जज का ड्यूटी रोस्टर फलां है, फलां जज का ड्यूटी रोस्टर फलां है। या आपका दे-, अ, वो लेडीज़ हैं और लेडी फीमेल जजेस जो हैं वो मैटरनिटी लीव पे चली जाती हैं 3 माह के लिए, तो उस सूरत में भी वो कोर्ट का काम तो नहीं रुकता, फिर कोर्ट के वो ड्यूटी असाइन कर देते हैं। फिर, अ, दूसरी जो जज होता है दो कोर्ट संभाल होता है, लेकिन केस उनकी फाइलिंग अलहदा ही होती है, रीडर अलहदा होता है, कोर्ट अलहदा होता है, रिकॉर्ड सेपरेट ही होता है। ठीक है, मतलब यहाँ पे है कि जी ड्यूटी जज जो साइन कर देते हैं, एक दिन एक जज नहीं है तो उसकी जगह पे ड्यूटी जज छोटे मोटे काम कर देता है, ऑर्डर वगैरह कर देता है। आगे कहता है आपका, अ, 24, 24 कहता है कि जी no court, no civil court having jurisdiction in original suit without limit regard the value and no court of small cases shall entertain, shall receive, ठीक है, shall receive entertain any suit in which Pakistan or its province or public servants, uh, servant officer is in official capacity is party, ठीक है। अब कहता है कि जी no court having jurisdiction without limit, without limit कौन होता है? वो आपका फर्स्ट क्लास है, ठीक है। गवर्नमेंट के खिलाफ जो भी सूट्स होते हैं वो कौन किसके पास जाते हैं? वो आपका आ, मतलब आपका फर्स्ट क्लास, फर्स्ट क्लास जज के पास जाते हैं। फर्स्ट क्लास, फर्स्ट क्लास जज के पास, ठीक है। उसकी अनलिमिटेड पावर है, वो केस उसके पास जाएगी, ठीक है, जिसकी आ, मतलब ऐसी कोर्ट जिसकी जुरिस्डिक्शन अनलिमिटेड नहीं है या स्मॉल कॉजेज कोर्ट्स, उनके पेस पास केस नहीं जाएगा, केस वो कोई केस नहीं सुन सकेंगे, ना ही स्मॉल कॉजेज कोर्ट सुनेंगी, ना ही वो ऐसा जज जिसकी जुरिस्डिक्शन लिमिटेड नहीं है। सिंपली वो कह रहा है कि जी जो आपके गवर्नमेंट के खिलाफ सूट हैं, ठीक है, suits in which any suit in which government जो है, इन विच गवर्नमेंट या उसके प्रोविंस या पब्लिक सर्वेंट, एनी आपका एनी इन विच पाकिस्तान, ठीक है, और उसके बाद कह रहा है कि जी or its any of its province या फिर एनी पब्लिक ऑफिसर, ठीक है, एनी पब्लिक ऑफिसर, ठीक है, एनी पब्लिक ऑफिसर अगर कोई पार्टी है तो वो कहाँ पे किए जाएंगे? Shall be file to first class, ठीक है, वो फर्स्ट क्लास के पास में। आगे कहता है in every such suit plaintiff shall prefer to court of civil judge having jurisdiction in suit without limit regard the value and shall be instituted only in the courts and, uh, of judge and shall be heard by headquarter. मतलब डिस्ट्रिक्ट में आप देखते हैं कि जी हम नादरा के खिलाफ जो या गवर्नमेंट के खिलाफ सूट्स कहाँ पे फाइल करते हैं? हेडक्वार्टर में। कहाँ पे? हेडक्वार्टर में, क्वार्ट मतलब डिस्ट्रिक्ट में जाके करते हैं। जैसे रहीम यार खान है, उसकी तहसील लियाकतपुर के केस भी रहीम यार खान में ही जाके होते हैं, जो गवर्नमेंट के खिलाफ होते हैं, जो गवर्नमेंट के खिलाफ होते हैं। आगे कहता है nothing in this section shall be deemed to apply to any suit relating to affair of government railway or merely because the public officer thereto is in capacity of ठीक है, वो कहता है कि रेलवे के खिलाफ सूट्स पे ऐसी कोई मतलब नहीं है वो, ठीक है, वो रेलवे पे ये अप्लाई नहीं होगा, रेलवे सूट्स पे ये सेक्शन अप्लाई नहीं होगा, और मेंबर जो लोकल अथॉरिटीज़ हैं उन पे भी अप्लाई नहीं होगा ये आपका सेक्शन। आगे आपका आ जाता है जी ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव कहता है कि जी लिस्ट ऑफ हॉलीडेज़, गवर्नमेंट जो है हर साल बताती है कि जी ये आपका हॉलीडेज़ होंगी, ठीक है, ये आपकी हॉलीडेज़ होंगी जो कि ये, ये देखें, ये आपकी गवर्नमेंट ने बताया कि जी ये हॉलीडेज़ है, ठीक है, गवर्नमेंट ने बताया कि जी ये हॉलीडेज़ हैं। जैसे आपका फर्स्ट पहली छुट्टी कब है, आपका पाँच फरवरी की, फिर सत्रह मार्च की, फिर आपका आ गया तेईस मार्च की, पंद्रह अप्रैल और फर्स्ट मई और फर्स्ट मई, ये इस तरह वो लिस्ट बता देती है। ये, ये देखें, इसमें वो स्टार में पढ़ें तो ये देखें, under this provision of section twenty five Pakistan civil court ordinance, ठीक है, ये आपका पाकिस्तान, वेस्ट पाकिस्तान, वो पंजाब भी हो सकता था, ठीक है, तो वो इसके तहत गवर्नमेंट जो है हॉलीडेज़ बता देती है कि जी ये हॉलीडेज़ हैं, और वो लिस्ट वही हॉलीडेज़ ऑब्जर्व की जाती हैं। आगे कहता है कि जी ये हॉलीडेज़ ऑफिशियल गजट में पब्लिश की जाती हैं, ठीक है, shall be publish to official gazette. अब ये देखें, ये आपका ऑफिशियल गजट का नोटिस है, ये आपका ऑफिशियल गजट का नोटिस है। आगे कहता है आपका एक गोल टाइप की मोहर होती है, ठीक है, आगे वो ऐसे छब्बीस है कि जी स्टैंप हुआ करेगी जो आप अक्सर देखते भी हैं। सताईस में क्या आ गया कि जी गवर्नमेंट High Court जो है रूल्स बना सकती है। रूल्स किसके लिए रूल्स बना सकती है, वो आपका सुपरविजन ऑफ कोर्ट की या इंस्पेक्शन ऑफ कोर्ट की, कि जी उसकी सुपरविजन या इंस्पेक्शन कैसे की जाए, ठीक है। उसके बाद आपका या आगे आ जाती है District Judge over the respective वो प्लेस ऑफ टाइमिंग वगैरह, ये भी आपकी कोर्ट टाइमिंग बताती है कि जी जैसे आपका विंटर में आपका तीन से आठ से चार बजे नहीं, विंटर में नौ से चार होती हैं अदालतें पंजाब में, और समर में आठ से साढ़े तीन होती हैं। तो ये भी ऐसे भी रूल्स बना सकती है। और कितनी फ़ीस लेनी चाहिए, ये प्रोसेस तलबाने पे कितनी कोर्ट फ़ीस हो, ये भी इसके लिए भी रूल्स बना सकती है। और उसके बाद कहता है फ़ीस जो है, जो भी मतलब फ़ीस जो है पार्टी या प्लीडर्स की जो आपके तलबाने वगैरह पे लगाते हैं, ठीक है, उसके लिए भी कोर्ट्स रूल्स बना सकती है। उसके बाद वो कहता है कि जी रिकॉर्ड कैसे कीप किया जाएगा, ठीक है, एक दा, दावा डिग्री हो जाता है या तो उसकी रिकॉर्ड कैसे कीप किया जाएगा, वो भी इस सेक्शन के तहत बताया गया है, ठीक है, वो भी इस सेक्शन के तहत बताया गया है। आगे वो अट्ठाईस आपका ओमिट है, बाकी वो कंप्लीट आपका एक्ट हो गया, ये पहले ओमिट हो चुके हैं, ठीक है। सिंपली आपका जो सताईस है वो पहले क्वेश्चन आ भी चुके हैं कि सताईस में कहता है कि जी गवर्नमेंट जो है रूल्स बना सकती है, रूल्स बनाएगी कि जी इंस्पेक्शन कोर्ट, सिविल कोर्ट्स की इंस्पेक्शन कैसे हो। जैसे आप देखते हैं कि जी इंस्पेक्शन डे होता है हर आपका चौथे महीने के first first day of day of every every fourth month, day of every every fourth month, चौथे फोर्थ मंथ जो है, जैसे आपका मार्च है, फिर आपका जून है, फिर आपका नवंबर है, सितंबर है, फिर दिसंबर है, ये फर्स्ट तारीख को हमारे केस नहीं लगे होते, वो इंस्पेक्शन डे होता है। उसके बाद आपका आ जाता है टाइम वगैरह के लिए बता सकती है, उसके अलावा फीस वगैरह, ये रूल्स बना सकती है। ये है आपका सिविल कोर्ट Ordinance. इजी है, कोई मुश्किल नहीं है, आपने अच्छी तरह पढ़ना है इसको, ठीक है। कोई क्वेश्चन हो तो आपने पूछ लेना है।
सर ट्वेंटी सिक्स आपने क्या बताया है?
वो एक स्टैंप होती है मैडम, स्टैंप होती है, हाँ सील स्टैंप होती है, जो गोल टाइप की अब स्टैंप होती हैं, हर कोर्ट में होती हैं, जो आप नोटिस जाके करवाती हैं तो उस पर भी, हाँ ठीक है।
अच्छा सील आउट। जी जी सर।
बाकी किसी ने कोई क्वेश्चन करना हो तो वो आप पूछ सकते हैं। बाकी इंशाल्लाह हम कल पढ़ेंगे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान।
Okay sir.